एक इंसान जिसनु तैरना नहीं होदा पानी लई उसते मन अंदर बहुत ज़्यादा डर परेया होया। जादवी ओह कदी नहर जाक्ची लदे किनारे चांदा है उसनु बहुत ज़्यादा डर लागदा है ते बहुत ज़्यादा नेगटिव होड़ उते मानने मुझ अंदर नहीं होदा है। उसनु ठोड़ा जावी पाणी मिल जाए वहो शुकर मनावेगा। सेम ही पाणी है सेम ही इनसान है। एक पासे उसे पाणी नु लएके नेगटिव इड़े सोच रहा है और दूसरे पासे सेम ही चीज नु लएके प्रमादमा दरजा दे रहा है। नेगटिव या पॉजिटिव सोच यह सिर्फ मानदी बनाई हुई एक चीज है मानदा कम है तो हड़ी चौंकी दारी करना हर एक सिचुएशन तो बचाना एवन के ज़दों कोई बहुत सारी पॉजिटिव चीज होनी है नार्टी करना है कि इस दे यह नक्सान हो सकते ने अथे प्यरी होसके Jews पर मात्मा ने मान नो इस तरीके न डिजाइन कीता हुआ है कि मान नेगटिव चीज जान देनदा है विशेश्ता देन्दा है Solomon Terog просíst अधिव सोच है अधिशन नेगटिव ॥ूजानादी है मान अपने पास्ट एक्सपीरियंसां तो लेगे ता नो सिर्फ एक चेताम नहीं देंदा है कि एस्दा एह नकसान हो सकता है तीव सोच तो कि में बचिया जाए इस्दा सिंपल जिया अंसर एह है सब तो पहला एह समझ लेना कि ऐसी कोई नेगटिव या पॉजिटिव नाम दी चीज नहीं होगी ना ही कुछ नेगटिव है पते ना ही कुछ पॉजिटिव है इस ख्याल नो अपने दिमाग अंदर बठान दे लए इस दी हर रोज प्रैक्टिस करना उदारना लबनिया जे में पानी दी एक्जांपल है जिस इनसान नो तैरना नहीं होंदा उस दे लए पानी बहुत जादा नेगटिव चीज पर सेम ही इनसान जेकर ओप्यास दे नाल तड़ रहा है तां पानी वर की पॉजिटिव चीज कोई नहीं है इस तरह दियां उदारना नो वार वार अपने मन अंदल दोहरोना की सेम ही चीज पॉजिटिव भी है अते सेम ही चीज नेगटिव भी है दूसरा नमबर अपनी नेगटिव सोच नो समझना की तोहाड़ा मन तोहानों की दसना जा रहा है तो हड़ी केस तरह प्रोटेक्शन करना चाहरे है इस तरीके ना चलना है कि तुसीं तो हड़े मन दे मालक हो अते मन तो हड़ा चौंकीदार है जिसता कम सिर्फ एह है कि तो हानू चतावनी देना जेड़ी तो हड़ी नेगटिव सोच है उसनों नेगटिव सोच नहीं बलके उसनों एक चतावनी लेके चलना कि मेरा मन मन किसे चीज दी चतावनी दे रहा है अपना नजरिया बदलना नेगटिव सोच परती कि नेगटिव सोच सिर्फ एक चतावनी है अते मेरा मन चतावनी दे रहा है कि इस चीज तों बचो, जहां एह चीज ना करो, जहां एह चीज ता एह निकसान हो सकता है आप थीसरा नंबर एक आदत बनाओ कि जेड़ियावी चीजां तो अटे को नहीं है ने उननों लेके तुसी शुकर मनाओ तो अटेकल जिकर हाथ ने पैर ने तो अटेकल उपका रहा है तो अटेकल एक कान ने जो कि तुसी मेरी आवाज सुन पा रहे है तो अटेकल जबान है तो अटेकल नक है तुसी इस तरतीते जनम ले आ निकी निकी चीजनों लेके वड़ी चीज ता तुसी इस तर्ती दे जनम ले आ है इनसान दे रुब विच जनम ले आ है ता इस तो उपर कोई चीज नहीं सो निकी निकी चीज नू लेके उस प्रती शुकर मनाना की परमात्मा या एक गुदरत तेरा लख लख शुकर है की तुँ इनिया सारीया चीज़ा में नू दे दियाना आते इस चीज नू हर टाइम सवेरे उठनेया सार रात नू सोन का दहरोना निकीया निकीया चीज़ा नू जेते करके उनना दा शुकर मनाना शुकर मनान दी आपनी एक आदद बना लेना इस नाल की होएगा कि तोहाटे अंदर एक संतुष्टी पैदा होएगी जिस नाल तोहाटा मान संतुष्ट हो लगेगा उसनों अराम मिल लगेगा क्योंकि जदों आपने आले दो वाले प्रती जाँ, किसे भी प्रती संतुष्ट नहीं हुंदे तो आपना मान पर जिना शुरू कर दिना है आपना मान कहन दा है कि तिनू ए भी चाहिदा है क्योंकि जिमी में पहला किया मान दा सिर्फ अते सिर्फ कम है तो अटे चौंक दारी करना जेड़ी चीज तो अटेली सही है मान ने तुहानू उस चीज़ वाल अकर्शित करना है तो जेकर आपा संतुष्ट नहीं होँगे ता मान तुहानू उन्हा सारियां चीज़ां वाल अकर्शित करेगा जिनना प्रती तुसी संतुष्ट नहीं जिनना प्रती चीज़ां दी तानू खो पेंदी है सो जेकर आपना निकियां निकियां चीज़ां दा जद आपनी को नहीं हों लियां उनना चीज़ां नो अपना मण इग्नोर करना शुरू करतेंदा है आपनी सोच ओटोमेटिकली पोजटीव होनी शुरू हो जानदी है चोथा नमबर एक टारगेट बना लेना कि मैं हर एक हफ़े कोई ना कोई चीज सिखनी है, कोई ना कोई नवी चीज सिखनी है इस नार की हुनदा है कि तो आड़ा मान डाइवर्ट हो जानदा है, वो आपनी सोच तो हूँ, जो कि तुसी बोर हो चुके हुनदे हो तो आड़ी रेगुलर जिन्दगी तो हूँ, डाइवर्ट हो कि कुछ नमा, कुछ सिखन वाल चलन लग पेंदा है टार्गेट बना लेना कि मैं हर एक हफ़ते कोई नवी चीज सिखनी है, इस ता ए मतलब नहीं कि तुसी हर एक हफ़ते डिगरी लेकिया हूँ, पर जस्ट निकिया निकिया चीज़ां तो शिरुवाद करनी है, सोखा तरीका एह है कि एक लिस्ट बना लगो, चेड़ियां त चीज़ां, पते हर हफ़ते एक टार्गेट सेट कर लगो, कि इस हफ़ते मैं इस चीज नो सिखन दी कोशिश करनी है, यह नहीं कि तुसी एक्सपर्ट होना है, सिर्फ सिंपली कोशिश करनी है, उस नो सिखन बारे उस चीज बारे कुई किताब पढ़नी है, कोई वीडियो जया किसे अपने पैन पर आतों, अपने मित्तरतों कुछ नहीं कि ए चीज मैं सिखना जोना है, कि मैं सिखकी जा सकती है, यह जिरूरी नहीं, तुसी एक हफ़ते चीज ही सिखनी है, उस चीज नो सिखन लई तुसी दो हफ़ते, तिन ह़़ते, चार हफते, जिन्ना मर्जी टाइम तानों लगे पर तुहाटा जयतन एच होना चाहिएदा है कि कुछ तुसी नमा सिखना जोंदे हो पंजाह यार लोग का प्रति सर्वे किता गया कि जेड़े लोग कुछ नमा सिखने वो पोजिटिव होन देने उनना आदा कॉंपिडेंस जादा होनदा है वो खुश होन देने उनना ता जीडिया दमाग दे जड़े अंदर नर्वजने दमाग दा जड़ा सरक्ट है कुछ न क कुछ नवा बांदा जानदा है क्योंकि ज़दों आसी कुछ नवा सिख दें हां आपने दमाग अंदर नवे सेल पैदा हुन देने अग्गे दो चीजां एक किसे वी इनसान परती तो आड़े अंदर किसे वी प्रकार्दी निकी तो निकी यां वटी तो वटी कड़वा हत पर ही है राद नूँ सोन लगके उसनू माफ कर देो सोन तो बहला अपने दमाग अंदर एक स्लेट एक स्क्रिarme देखो उस्ते जिन्नेवी इनसान ना प्रतीत वाड़े अंदर किसी भी प्रकार्दी कोई रंजश है कम्पलीटली सो परसेंट उना नूं माफ कर देऊ अधे अपनी सलेट नूं साफ कर लवो दूसरे नूं माफ करना बहुत ही जादा मुश्कल काम है पर जो पिछे हो गया अशी उसनों चेंज नहीं का सकते जो पिछे हो चुक्या है उसनों लेके हून बेशको दो मिन ने पराणा है जां बेशको 2 साल जां वी साल पराणा है उसनों लेके अपने मन अंदर एक नेगेटिविटी पार के रखनी वो समझदारी दा काम नहीं है वोह नेगिटिविटी तोटे अंदर दी अनर्जी लई रुकावट पैदा करते हैं किस करके इस दुनिया विच किसे भी प्रकार दी कोई गल है किसे भी प्रती उसनों माफ कर देओ दूसरा नंबर अपने आपनों माफ कर देओ असी जिन्दगी वेच बचपंतों लेकी वड़े होन तक बजुर्ग होन तक असी हजारा लखा क्रोडा ही मिस्टेक्स करते हैं गलतियां करते हैं पर अपने आपनों माफ करना किसे नों माफ करन आलों जादा मुश्किल कम है हर रोज किसे भी प्रकारदी प्राणी गलती नों लेके जिस करके तानों किसे भी प्रकारदा पिश्टावा हो रहा है अपने आपनों कम्पलीटली फरगिव कर देओ अपने आपनों माफ कर देओ अपने आपना गल करके अपने आपनों माफ करो और एक इनसान गलतियां करता है पर यह समझदारी नहीं कि अपनियां गलतियां नो फढ़के रखना पंजा साल तक, 20 साल तक, 15 साल तक, अपने ये गलतियान पढ़ की रखनार दे, अपने अंदर इनना ज़्यादा प्रश्तावा पर लेना, जन नेगिटिविटी पर लेना, यही समझदारी दा काम नहीं है, इसकार के अपने आपनों, अपने दूसरे सारे यां लोकानों माफ क आपने आपने आपनों माफ करना होड़ी होड़ी तो हड़े ले, सोखा हो जानदा है, पर पीट करते हैं, नमबर एक, पॉजिटिव जान नेगिटिव नाम दी, कोई भी चीज नहीं होंदी, अग्जांपलना बनाणियां, इसेम ही टाइम ते, एक चीज पॉजिटिव है, सेम ही इनसानलई, सेम ही चीज नेगिटिव ले, दूसरा नमबर, मन तो हड़ा चौंकीदार है, इसनू चौंकीदार दी तरह समझो, कि मन में नू कुछ दसना चाह रहा है, एक उसनू सिर्फ सुनो, सिर्फ सुनो, एक महसूस करो कि उस दे विच जो मन तो हड़ा तानू द विश्वाश कर दे हो प्रमात्मानों मान दे हो जा नहीं मान दे शुक्र गुजार होना या तार्मिक होना यह अड़ो अड़ चीज जाने इसलिए जो भी चीज तो अड़ेकुल है जेकर तुसी प्रमात्मानों मान दे हो तो प्रमात्मान दा शुकर करो पर जे कार तुसी प्रमात्मानों नहीं मान दे, ताम तुसी आपने आप दा शुकर करो, क्योंकि जो भी निकिया निकिया चीचां तो अडेकल है ने, ओखो तुसी खुद आपने आपनों दितिया ने, जा चंगिया ने जा माडिया ने तुसी आपनी जिंदगी दे वेच उन निकियां निकियां चीज़ां मैं नहीं कह रहा है कि तुसीं अगले ही हथे डॉक्टर दी डिगरी शुरू कर दो पर निकियां निकियां चीज़ां शुरू करो सिखनियां नमबर पांच, सारे लोगकानो किसे ने कोई वी ताटे प्रती कलती किती है, जों कोई चग्ड़ा किता है, उना अनो completely 100% माफ कर दियो, 100% हर रोज रातनो सारे अनो माफ करके सोगो नमबर शे अपने आपनों माफ करो हरे कि इनसान करतीयां करता है इसता मतलब ए नहीं कि अपने आपनों सजा देवो अपने आपना नरम हो अपने आपनों माफ करो जे असी अपने आपनों माफ करना सिखांगे ताहीं आसी दुच्यानल नरम तरीके ना चल सकांगे आपने आपनों माफ करो, दुच्यानों माफ करो सरबात दे पले लई, हर रोज अरदास करो सरबात दा पला ही तो आटा पला है इस इना सारियां चीज़ां दी प्रैक्टिस कुछ दिन कारके देखो टार्गेट रखो की एक में ने लिए ना चीज़ां सारियां दी प्रैक्टिस हर रोज करके देखो अते दस्यों की तो हार्टी पॉजिटिव जान नेगटिव थिंचिंग दे वेचे की चेंज आए ने तनवाग, गॉड ब्लस ये